नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और स्वागत है आप सभी का CLAT and other law entrance examinations के अंदर। मैं हूं एडवोकेट विजेंद्र सिंह चौधरी और फिर से आ गए एक बहुत महत्वपूर्ण सेशन के साथ। जी हां, आपको पता है अब हमारे सामने एक और टारगेट है। देखिए, क्लैट आपने कैसा दिया, कैसा नहीं दिया, गलती हो गई, मिस्टेक हो गई, कुछ चीजें मिस हो गई, कुछ भी हुआ, वो बात खत्म कर दो, उसे भूल जाओ। अब जो टारगेट है वो है हमारा AILET. जी हां, AILET में हमें अब क्या करना है, उसके लिए अब तैयारी जो है उसको और स्ट्रॉन्ग करना है, उसके रिवीजन को और स्ट्रांगली करना है। देखिए, मैंने वन ईयर मैराथन्स है ऑलरेडी क्लैट में कराई थी, लेकिन क्लैट और AILET का पैटर्न बिल्कुल अलग है, दोनों के क्वेश्चंस पूछने का तरीका अलग है, सब कुछ अलग है। उन सभी को केटर कर रहा हूं और आज भी कुछ ऐसे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आप लोगों के सामने लेकर आया हूं। देखिए, इन क्वेश्चंस को लाने का रीजन ये है कि जितने भी AILET के एग्जामिनेशंस हुए हैं past, you know previous year question papers, उनको पूरा एवलेट किया गया है, उनको अच्छे से मैंने चेक किया है और उसके बाद कैसे क्वेश्चंस आपके लिए इंपॉर्टेंट होते हैं उन सभी को यहां लेकर आया हूं। वरुण, रुचि, मृणाली, अंश, अंशिका, अदिति, मीत, जिया एंड एवरीबॉडी, बहुत बहुत स्वागत है यार आपका। यार देखो, थ्रॉट तो क्या है कि एक या दो दिन में तो ठीक होगा नहीं, लेकिन आपका एग्जाम मेरे लिए इंतजार नहीं करेगा। अगर मैं अभी नहीं आया तो शायद आपको जो है लास्ट के मौकों पे दिक्कत हो सकती है। तो मेरा थ्रॉट तो ठीक होता रहेगा, लेकिन आपकी तैयारी स्ट्रांग होनी जरूरी है। चलिए, बिना कुछ इंतजार किए शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल आप लोगों के सामने यह रहा, इंडिया का फर्स्ट अंडर सी टनल जो है वो कहां पे बिल्ट हुआ है, कौन से सिटी में बिल्ट हुआ है? कम ऑन एवरीबॉडी, चलिए कम ऑन गाइस। बेटा रुचि थोड़ी सी अभी भी खराब है, एक दो दिन लग जाएंगे, लेकिन अब इंतजार नहीं कर सकता, इसलिए मैं आ गया आप लोगों के बीच में। चलिए बच्चा लोग क्विकली <clears throat> चलिए, खुश रहिए बेटा, खुश रहिए। Thank you so much मेरे फैन लोग, मैं तुम्हारा एसी हूं मेरे बच्चा। फटाफट से सेशन को शेयर कर दो यार, सभी दोस्तों को जरूर बुला लो, क्योंकि बहुत सारे बच्चे हैं जिनको शायद पता नहीं है मैं इस टाइम पे आजकल क्लास ले रहा हूं आप लोगों के लिए, तो उन्हें भी प्लीज शेयर कर दीजिए। देखिए, हमने पहले ही बात की थी, मुंबई के अंदर गिरगांव करके जगह है, उसको कनेक्ट किया गया है कहां से? उसको कनेक्ट किया गया है प्रियदर्शनी पार्क से, ठीक है। सो प्रियदर्शनी पार्क के बीच में जो है ये टनल जो है क्रिएट की गई है। तो आपसे यह भी पूछा जा सकता है कि ये कनेक्ट किस किस के बीच में हुई है, ठीक है। So that is very important. तो correct answer is your Mumbai. A वाले जितने भी लोग हैं वो प्लीज जल्दी से कह दीजिए कि सर हमारा करेक्ट है, जल्दी बता दीजिए। सो इंडिया का फर्स्ट अंडर सी टनल कहां पर है? That is in Mumbai, जो कि ये यहां से कनेक्ट करेगी। मैंने अंडर सी टनल पूछा, देखो मैं फिर कहता हूं कि आप लोग क्या करते हैं, बहुत बार क्वेश्चन को ही सही से नहीं पढ़ते हैं, तो प्लीज ध्यान रखिए, ठीक है। ओके चलिए, come on, let's come to the next question. Who has inaugurated India's first heritage centre for Indian Air Force? Come on, थोड़ा सा अगर दिमाग भी नहीं कॉमन सेंस भी लगाओगे तो काम हो जाएगा। चलिए, हाय बच्चे, हाय मोहित, चलिए चलिए कम ऑन। मैं कूलर हूं सर, फैन तो छोटा हो गया। अच्छा ठीक है, चलिए come on come on. Net slow है, सॉरी सर। बेटा अगर नेट स्लो है तो कोई बात नहीं, अगर नेट स्लो है तो कोई बात नहीं। चलिए कम ऑन एवरीबॉडी क्विकली। अरे बेटा मैं ऑलरेडी, आप बताइए डिफेंस मिनिस्टर कौन है हमारे? Who is the defence minister of India? Who is the defence minister of India? जल्दी से लिख दीजिए कमेंट बॉक्स के अंदर और सेशन को लाइक करते हुए आगे बढ़ेंगे। कम ऑन एवरीबॉडी क्विकली, फटाफट से बताइए कि कौन है हमारे डिफेंस मिनिस्टर, कौन है? मोह, थैंक यू सो मच यार, मेरी वजह से नहीं, आप अपनी मेहनत से पास हुए बच्चा, ठीक है। चलिए कम ऑन। सो राजनाथ सिंह जी जो है वो हमारे डिफेंस मिनिस्टर है और उन्होंने चंडीगढ़ के अंदर इसको जो है ओपन किया है। देखिए क्या है ये, ये बेसिकली एक म्यूजियम है जो कि पोर्ट्रे करेगा about all the air force articles, ठीक है बच्चा। So the correct answer is Rajnath Singh ji, ठीक है बेटा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Asia's first ever subsea research lab is built in which city? कौन से सिटी के अंदर ये बिल्ट हुआ है? आशीर्वाद दे दीजिए सर एग्जाम के लिए, और आप हमेशा हमारे साथ देना। आप बहुत बहुत आ रहे हैं सर, यार मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूं, आई स्वेयर ऑन गॉड, मेरे लिए तुम लोग फैमिली हो, and for family I have to stand by. मैं आपके मैं एक सिर्फ एडुकेटर नहीं हूं, I am your brother, I am your elder brother, I am your educator, everything जो आप मुझे मानते हैं। चलिए कम ऑन क्विकली, चलिए चलिए कम ऑन, चलिए बहुत बढ़िया प्रतिभा, शाबाश बच्चे। So it is in Pune, Pune में हुआ है। कहां? ये सबसे रिसर्च सेंटर है, ठीक है। ये बेसिकली सी के अंडर के जो रिसर्च है उनको कंडक्ट किया जाएगा, and it is established in, it is established in Pune. Pune के अंदर कहां पे? वर्ल्ड पीस यूनिवर्सिटी के अंदर हुआ है। कहां पे हुआ है? वर्ल्ड पीस यूनिवर्सिटी के अंदर। सर मेरा सेंटर लॉयड कॉलेज है में है, और सर आप आ जाओ लॉयड के पास। चलिए कोशिश करूंगा, कहीं ना कहीं तो जा रहा हूं, कहीं ना कहीं तो, कहीं ना कहीं तो जरूर जा रहा हूं। Come on guys, which airport became first in India to offer a reading lounge? ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है और पूछा जा सकता है। Thank you Ruchi, Anshika, thank you so much बच्चा। You guys inspire me because तुम लोग जितनी मेहनत करते हो मुझे थोड़ा सा उससे ज्यादा करना पड़ता है। Thank you so much. अरे यार ठीक है, अरे तुम लोग क्लास के एंड में पूछूंगा किसका कहां कहां सेंटर है, बताइएगा जरूर यार मुझे, ठीक है, बताइएगा जरूर प्लीज। <coughs> कौन सा एयरपोर्ट है? कंफ्यूज मत हो बेटा, कंफ्यूज बिल्कुल मत हो। नहीं मोहित मेहरा, नहीं बच्चे कंफ्यूज मत हो। ये लाल बहादुर शास्त्री एयरपोर्ट इन वाराणसी, ठीक है, लाल बहादुर शास्त्री एयरपोर्ट इन वाराणसी, ये वाराणसी का है। India first reading lounge at Varanasi airport. कहां पर है बच्चा? वाराणसी एयरपोर्ट के अंदर जो है पहला रीडिंग लाउंज बना है, ठीक है। Please sir DU of arts and commerce college के पास आ जाइए प्लीज। चलिए ठीक है, माही मोह जो जितने भी बच्चे हैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं पहले अभी फोकस करिए यहां पे, ठीक है, लास्ट में मैं आप लोगों से इसके बारे में बात करूंगा, ठीक है बच्चा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which country launch world's first liquid hydrogen powered ferry? क्या होती है फेरीज? फेरीज बेसिकली लोड करने के लिए होती है, सामान को इधर से उधर ले जाने के लिए होती है, लोगों को इधर से उधर ले जाने के लिए होती है। ये बेसिकली टैक्सी की तरह काम में ली जाती है जो कि पानी में चलती है, है ना, ठीक है बच्चा। चलिए come on guys, which country has launched world's first liquid hydrogen powered ferry? अब आप कहेंगे सर ये सब हमने पढ़ा ही नहीं। अरे तभी तो मैं आया हूं, तभी तो आया हूं तुम लोगों के लिए। Come on my dear child, चलिए come on come on quickly. चलिए, सो नॉर्वे जो है, नॉर्वे के अंदर एक नॉर्लैंड नाम की कंपनी है, नॉर्लेड नाम की कंपनी है जिसने इसको लॉन्च किया है। ये वर्ल्ड की फर्स्ट हाइड्रोजन पावर्ड फेरी होगी, ठीक है। कौन सा है आंसर करेक्ट क्या होगा? ए दैट इज नॉर्वे। ध्यान रखिएगा, सवाल बार बार मैं आपको कह रहा हूं, ये सब सवाल प्योरली एलेट के बेसिस पे पूछ रहा हूं, प्योरली एलेट के बेसिस पे, ठीक है बच्चा। Correct answer is your Norway. चलिए बच्चा next question, come on. Who became the first IAF women officer to receive gallantry awards? ये सवाल का जवाब अगर एक का भी गलत हुआ तो मैंने तुम लोग को जूते ही जूते मारने हैं। चलिए कम ऑन गाइस, आज तो बहुत कम बच्चा है, 45 बच्चा ही है। <clears throat> चलिए चलिए फटाफट से इसको 100 पार करना है, सभी बच्चों को बुलाना है अपन को, कंपटीशन भारी होना चाहिए। और इस क्वेश्चन के साथ कुछ और इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो भी बताऊंगा जो कि आप लोगों को पता होनी चाहिए। ये सब क्वेश्चंस के साथ एक और क्वेश्चन बनता है हमेशा। चलिए चलिए come on guys, come on. चलिए बहुत बढ़िया, ये आंसर सबको पता है, दीपिका मिश्रा जी, ठीक है। दीपिका मिश्रा कौन है? ये वो लेडी है जिनको पहली बार गैलेंट्री अवार्ड, गैलेंट्री अवार्ड किसके लिए दिया जाता है? ब्रेवरी के लिए। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आपने ब्रेवरी जहां दिखाई हो उसके लिए आपको दिया जाता है। अब कुछ स्टैटिक के फैक्ट्स हैं जो कि विमेन से रिलेटेड है, वो याद रखिएगा कि गीता राणा नेगी कौन है? ये है first women to command the battalion in Ladakh border. ये आपके सामने दिख रही होंगी कर्नल गीता राणा जी, ठीक है। इसी के साथ में शैलजा धामी कौन है? That is the first women to command frontline air Indian air force combat unit. Combat unit कौन सी होती है बेटा? जो फाइटर जेट फाइटर्स चलाती है, जो कि देश की कभी भी अगर सुरक्षा के अंदर काम पड़ जाए, जहां पे गोलाबारी करनी हो, वो बेसिकली कौन सी होती है? वो फ्रंट लाइन कॉम्बैट यूनिट होती है। भावना कंत कौन है? ये फर्स्ट फीमेल फाइटर पायलट है। तो अब एक क्वेश्चन से हमने कितने क्वेश्चन किए? चार। ठीक है, तो मैं अल्टीमेटली अगर 50 क्वेश्चन कराऊंगा तो 50 क्वेश्चन का मतलब है बेटा कम से कम 150 क्वेश्चन मेरे आपके हो जाने चाहिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं बच्चा, कम ऑन। हाँ, ये सब कुछ एक साल का करंट अफेयर है बेटा, everything is in one year's current affair. Session को लाइक करके आगे बढ़िएगा, जो लोग मेरे साथ जुड़ रहे हैं प्लीज लाइक कर दीजिएगा। ये क्वेश्चन सारे वो क्वेश्चन हैं जो कि आपको डायरेक्टली पूछे जाएंगे आपके एलेट के एग्जाम में, और जब एलेट का एग्जाम होगा उस दिन मैं आपके सामने रहूंगा और इन क्वेश्चंस को आपसे रिपीट करवा रहा हूंगा। चलिए बेटा come on. India's first 3D printed post office has been set up in which city? ये तो किसी का गलत नहीं होना चाहिए, ये तो किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए। चलिए, इमेज के साथ पढ़ाया है मैंने, ये सब फोटोज दिखा दिखा के पढ़ाया ताकि भूलो नहीं। बहुत बढ़िया। बेंगलुरु कहां है? कर्नाटका में। कहां है बेटा? कर्नाटका में। अब एक और चीज है जो यहां से पढ़ेंगे हम, वो क्या है? पहला, India first three printed house कहां पे प्रिंट हुआ है? That is basically IIT Madras ने जो है वो प्रिंट किया है। किसने किया है? आईआईटी मद्रास ने पहला थ्री प्रिंटेड हाउस जो है वो क्रिएट किया है। अब India first three printed cornea, जिसके अंदर बेसिकली जो हमारे कॉर्निया के जो ऑर्गन्स होते हैं वहां से फ्रेग्रेंस फ्रेगमेंट्स जो है उनको लेके बनाया गया है। ये किसने बनाया है? ये डेवलप किया है आईआईटी हैदराबाद ने। अब बात करते हैं अग्निलेट की। तो अग्निलेट क्या है? World's first three printed rocket engine है। ठीक है, ये बेसिकली अग्निलेट जो है एक इंडिया के एक बेसिकली एक स्टार्टअप है, जिस स्टार्टअप ने इसको क्रिएट किया है। किसको? अग्निलेट को। और ये क्या है? वर्ल्ड का पहला प्रिंटेड रॉकेट इंजन होगा। ठीक है बेटा, चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चे। बात समझ में आ रही है सबको? याद हो रहा है कि नहीं हो रहा है ये बता दो पहले मुझे भैया। चलिए, world third largest cricket stadium will be built in which city? दुनिया का सबसे तीसरे नंबर का बड़ा स्टेडियम कहां बिल्ट होने वाला है? इस क्वेश्चन के साथ भी मैं तीन क्वेश्चन कराऊंगा अब आपको। चलिए कम ऑन, और मुझे भरोसा है एक भी बच्चा यहां गलत नहीं होने वाला है। चलिए come on quickly, quick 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 fast. और जो लोग नए जुड़ रहे हैं प्लीज सेशन को लाइक कर दीजिएगा। <coughs> चलिए फटाफट से फायर आ जाना चाहिए एक बार जल्दी से बेटा। Complete one year, complete one year, जनवरी से अब तक का, जनवरी से अब तक का। बहुत बढ़िया। जयपुर कहां है?
जयपुर है राजस्थान में, जहां से आपके टीचर, आपके एडुकेटर, आपके दोस्त विजेंद्र जी आते हैं, वो है जयपुर। ठीक है, तो जयपुर कहां है? राजस्थान में है। मैं राजस्थान से हूं, तो करेक्ट आंसर क्या होगा? जयपुर। अब बात करते हैं सबसे बड़ा, तो सबसे बड़ा है बेटा नरेंद्र मोदी स्टेडियम, जो कि कहां पर है? गुजरात के अंदर है, अहमदाबाद के अंदर। सेकंड नंबर कौन सा है? मेलबर्न स्टेडियम, जो कि है ऑस्ट्रेलिया के अंदर। कहां है? ऑस्ट्रेलिया के अंदर। नरेंद्र मोदी स्टेडियम से पहले वर्ल्ड का सबसे बड़ा कौन सा था? That was basically Melbourne stadium. ठीक है, तो ये आपकी रीजनिंग साथ में आएगी। अब ये जो स्टेडियम बन रहा है इसे कौन बना रहा है? इसे वेदांता जो कंपनी है, वेदांता का you know parental company Vedanta है, उसमें हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड है, वो बना रही है। और इसका नाम किसके नाम पर रखा जाएगा? Anil Agarwal ji, if I am not wrong, जो कि वेदांता के मालिक हैं। कौन? अनिल अग्रवाल जी। ठीक है बच्चा, चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं बच्चा। Which country became first to approve Oxford malaria vaccine for children? चलिए चलिए, ये वो ये वो बेसिकली वैक्सीन है जिसको बेसिकली एक्सेप्टेंस मिली है, और ये कहां दी गई है? Which country has become first? चलिए कम ऑन। आई थिंक बेटा Eden Garden is on fifth और fourth if I am not wrong, क्योंकि उसकी कैपेसिटी कुछ साठ हजार कुछ है ईडन uh, गार्डन की। वहीं पे लगभग सवा लाख, एक लाख तीस हजार जो है वो कैपेसिटी किसकी हो गई है? सर नेम्स कैसे भूल सकते हैं? चलिए कम ऑन, जल्दी जल्दी यार, क्विकली फटाफट से आंसर दे दीजिए। क्या बात है, क्या बात है भाई, क्या बात है। Come on, Nigeria, Uganda, Ghana, South Africa. चलिए बहुत बढ़िया, correct answer is Ghana. Ghana ने अप्रूव की है कौन सी? That is R twenty one matrix M malaria vaccine, जो कि डब्ल्यू एच ओ के तहत निर्धारित है। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने उसको क्या किया है? ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने उसको डेवलप किया है। ठीक है, so the correct answer is Ghana has approved the highly effective malaria vaccine developed by University of Oxford. ठीक है बच्चा, चलिए चलिए come on. Who has released the first edition of Dogri version of Constitution? Dogri कहां बोली जाती है? डोगरी भाषा कहां बोली जाती है? अगर आप स्केड्यूल एट के बारे में बात करेंगे संविधान के, वहां पे कितनी भाषाएं हैं? How many languages are there in our constitutional schedule eight? उसमें से एक भाषा डोगरी भाषा भी है। चलिए कम ऑन, चलिए चलिए कम ऑन। डोगरी भाषा जो है वो बोली जाती है बेटा जम्मू एंड कश्मीर में। कहां? जम्मू एंड कश्मीर में। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया शौर्य, शाबाश बेटा, शाबाश।
Who has released? देखिए ये जब रिलीज की गई थी उस टाइम पे किरण रिजिजू जो है वो हमारे कौन थे? लॉ मिनिस्टर थे। लेकिन अगर उस टाइम पे वो लॉ मिनिस्टर थे तो आज लॉ मिनिस्टर कौन है, ये भी सवाल बहुत जरूरी होता है। ठीक है, तो correct answer is Kiren Rijiju. ठीक है, किन्होंने रिलीज की? किरण रिजिजू ने। और ये कहां पे की गई? University of Jammu and Kashmir में। डोगरी लैंग्वेज कहां बोली जाती है? जम्मू एंड कश्मीर के अंदर। और डोगरी लैंग्वेज जो है वो हमारी 22 लैंग्वेजेस के अंदर आती है। ठीक है, ओके, चलिए ओके बेटा, next question, which state has topped the list of states with most ponds and reservoirs? ये पहली बार सर्वे हुआ था, मैंने आपको कहा था इस सर्वे से सवाल आ सकता है। वो डोकरी होता है मीत सिंह जी, डोगरी नहीं होता, डोकरी होता है, डोकरी। चलिए, अर्जुन राम मेघवाल जी, बहुत बढ़िया। अर्जुन राम मेघवाल जी हमारे कौन है? कानून मिनिस्टर, जिन्होंने अभी रिसेंटली संविधान के अंदर एक नए अमेंडमेंट के लिए जो है तीन बिल्स रख दिए, आईपीसी, सीआरपीसी और एविडेंस एक्ट को बदलने के लिए, है ना? बिल्कुल सही है। चलिए ऐसे ही याद करते हुए चलेंगे। चलिए, सबसे ज्यादा कहां पर है? वेस्ट बंगाल में। कहां है? वेस्ट बंगाल में। देखिए अभी ये first ever water body census है, मैंने आपको बताया था। और कौन किया है? जल शक्ति मिनिस्ट्री ने किया है। किसने किया है? जल शक्ति मिनिस्ट्री ने। दो क्वेश्चन हो गए कि ये कितने नंबर का हो सकता है, तो पूछा जा सकता है ये पहला वाटर बॉडी सेंसस हुआ है, किसने किया है ये पूछा जा सकता है, जल शक्ति मिनिस्ट्री ने किया है। हाईएस्ट किसके यहां पे है ये क्वेश्चन आया तो हमारे को पता है वेस्ट बंगाल के अंदर है। वेस्ट बंगाल के बाद कौन सा है? उत्तर प्रदेश। और सबसे कम कहां पर है? सिक्किम के अंदर है। टोटल कितने हैं? लगभग 24.2 lakh total water body reservoirs India के अंदर हैं। ठीक है बेटा, ठीक है, ओके। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? जल्दी से बताओ कि सर याद भी हो रहा है और एक क्वेश्चन के साथ एक से ज्यादा क्वेश्चन सॉल्व हो रहे हैं सर, बस मजा आ रहा है। किस किस को सवालों को क्लियर करने में मजा आ रहा है? एक बार दिल और फायर लगा दो जल्दी से। चलिए, है ना, चलिए कम ऑन, नेक्स्ट सवाल। World's first bamboo crash barrier installed in which state? इसको भी बार बार मैंने कहा था कि यह सवाल इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। चलिए come on, come on everybody quickly. क्या बात है भाई, ये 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 जोशीले लोग मेरे साथ बैठे हैं, जोशीले लोग मेरे साथ बैठे हैं। मीत, जिया, अर्जा, प्रतिभा, रुचि, तनिषा, अंश, स्नेहा, जिया, शौर्या, मानसी, यम, प्रतिभा, मृणाली, अंशिका, एवरीबॉडी यार, सबको मजा आ रहा है, सब एंजॉय कर रहे हैं, क्या बात है, बहुत बढ़िया। जल्दी से बता दीजिए वर्ल्ड का पहला बैम्बू क्रैश बैरियर कहां इंस्टॉल्ड हुआ है, कौन से स्टेट में इंस्टॉल्ड हुआ है? और आपको इसी से याद होगा जी ट्वेंटी के अंदर भी हमने इसके बारे में बात की थी, बाहुबली के बारे में, बाहुबली के बारे में हमने बात की थी, है ना। चलिए बहुत बढ़िया। महाराष्ट्र के अंदर, महाराष्ट्र के जो बेसिकली अगर आप बात करेंगे महाराष्ट्र की, तो भैया नितिन गडकरी जी कहां से आते हैं? महाराष्ट्र से आते हैं, जो कि हमारे रोड एंड ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर हैं, ठीक है। सो बेसिकली ये महाराष्ट्र के जो हाईवेज हैं उन पे इसको जो है यूज किया गया, और चंद्रपुर एंड यशवंतरा डिस्ट्रिक्ट जो है कनेक्ट करता है, उस हाईवे के ऊपर यूज किया गया है, ठीक है, ओके, ये दिख रहा होगा आपको, है ना, है ना। चलिए, so the correct answer is your Maharashtra. Next question बेटा, Recently, which state or union territory achieved 100% ODF plus model status? बाहर शौच नहीं करना है, घर के अंदर करना है। ओडीएफ से याद आ रहा है, चलो बेटा जल्दी बढ़ा दो, जल्दी जल्दी। चलिए मैं ठीक हूं बेटा, बिल्कुल मुकुल, अगर आप ग्रेजुएशन के लास्ट ईयर में हैं, आप सीयूटी पीजी एलएलबी का एग्जाम दे सकते हैं, हंड्रेड परसेंट दे सकते हैं। और ये सब सवाल सीयूटी पीजी वाले बच्चों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगे, ये सीयूटी पीजी के बच्चों के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट होंगे ये सब क्वेश्चंस। चलिए come on come on come on. देखिए मैंने आपको पहले भी कहा था Jammu and Kashmir is the correct answer. Jammu and Kashmir से एक चीज और याद रख लीजिएगा कि लिथियम का जो डिस्कवरी है वो भी हमें जम्मू कश्मीर से मिला है। सबसे पहला लिथियम का डिस्कवरी इंडिया में कहां हुआ है? वो हुआ है जम्मू में। उसके बाद कहां हुआ है? राजस्थान में। तो ये भी एक सवाल यहीं से जोड़ दीजिएगा। तो correct answer is Jammu and Kashmir, जिसने hundred percent open defecation free plus status जो है वो पा लिया है। और ये किसके अंडर आता है? ओडीएफ प्लस जो ये बेसिकली जो स्टेटस मिलता है ये देता है स्वच्छ भारत मिशन के तहत। किसके तहत? स्वच्छ भारत मिशन के तहत। बेटा देखिए Current Affairs मैं आपको बता दूं, Current Affairs, MH SET, AILET, CUET तीनों ही एग्जाम, जेएमआई, एएमयू, इन सभी एग्जाम्स के लिए मैं सारा का सारा कंटेंट ऐसा लाया हूं, इन सभी एग्जाम्स को क्रिएट किया जाएगा, ठीक है, ओके। हाँ बेटा याद है, क्यों याद है? क्योंकि अपन ने तैयारी लगातार की है, है ना, इसीलिए। चलिए बेटा कम ऑन आगे बढ़ते हैं। When was Jal Jeevan Mission launched? देखा अब ये डेट वाले बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। चलिए, when was Jal Jeevan Mission been launched in India? चलिए कम ऑन, चलिए चलिए कम ऑन फास्ट। क्यों आया था ये जल जीवन मिशन? ताकि लोगों के यहां पे हम क्या लगाएं, नल, नल के तहत उनको क्या मिले, फ्रेश वाटर पीने का, है ना, क्या मिले, फ्रेश वाटर। चलिए come on everybody quickly, when was it launched? कब लॉन्च हुआ था? दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार बीस, दो हज़ार सत्रह, दो हज़ार सोलह।
चलिए, सो मैं आपको बता दूं 15 अगस्त 2019 को इसको लॉन्च किया गया था। कब किया गया था? हमारी इंडिपेंडेंस डे पे 15 अगस्त 2019 को। बेसिकली क्या काम होगा इसके तहत? इसका काम क्या होगा? सेफ ड्रिंकिंग वाटर लोगों तक पहुंचाना। क्यों? क्यों? क्योंकि स्वच्छ पानी नहीं होगा तो बीमारियां फैलेंगी, जिससे कि लोग जो है हमें हेल्थ सेक्टर में और पैसा खर्च करना होगा, राइट। और 2024 तक का एम क्या है? यह है to provide safe drinking water to every rural household. जितने भी गांव के अंदर लोग रहते हैं उनको सेफ वाटर पहुंचाया जा सके। क्या पहुंचाया जा सके? सेफ वाटर पहुंचाया जा सके, ठीक है। और इसको जेजेएम भी कहते हैं, जल जीवन मिशन, ठीक है बेटा। किसके अंदर आया? Ministry of Jal Shakti. Please again फिर से याद रखिएगा, जल से जल शक्ति मिनिस्ट्री, ठीक है बेटा। चलिए, और अगर आप तैयारी कर रहे हैं, चाहे क्लैट की, चाहे आप तैयारी कर रहे हैं एमएच सेट की, चाहे आप तैयारी कर रहे हैं एएमआई जेएमयू की, तो आपके लिए सुनहरा मौका है, आप ज्वाइन कर सकते हैं लॉ का महापैक, जो कि अभी हाल फिलहाल बहुत हैवी डिस्काउंट के साथ आपको मात्र चौदह हजार आठ सौ में मिल रहा है, जिसमें सभी कोर्सेज पूरी पंद्रह महीने, मतलब आप दो एग्जामिनेशंस की तैयारी कर पाएंगे इसके अंदर, वो आपको यहां पे अवेलेबल है। CLAT, AILET, MH SET, AMI, JMU सभी। और अगर आप सिर्फ क्लैट की तैयारी करना चाहते हैं then we have CLAT 2025 foundation course, जो कि आठ तारीख से आपका स्टार्ट हो रहा है। कब से हो रहा है? आठ तारीख से, ठीक है बेटा। एंड इसीलिए मैं कह रहा हूं अब समय वेस्ट मत कर दीजिएगा, दलजी से जुड़ जाइए। निश्चय बैच ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है, तो तुरंत से अगर आप सीयूटी पीजी एलएलबी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए निश्चय बैच अवेलेबल है। कोड अगर आपको पता हो तो वाई सेवन थ्री एट, बिकॉज मेरे नाम को अगर आप कहे, या तो आप कह सकते हैं विजेंद्र सर या कह सकते हैं वाई सेवन थ्री एट, दोनों ही एक चीज है। मेरे नाम पे सिर्फ और सिर्फ एक ही कोड है, इसके अलावा कोई भी कोड यूज मत कीजिएगा। कोई आपको कहता है कि यही सर का भी है तो नहीं, मेरा कोड सिर्फ एक है वाई सेवन थ्री एट, जहां पे मैं मिलूंगा आपको, ठीक है। सर जी क्लैट वाले बैच में क्लास कब से स्टार्ट होगी? क्लास लगभग आई थिंक आज स्केड्यूल अपलोड हो गया होगा, दो दिन बाद से आफ्टर एलेट आपकी क्लासेस वहां पे स्टार्ट हो जाएंगी बेटा। चलिए, which ministry has launch Shreshtha scheme? बहुत अच्छा सवाल है। चलिए चलिए, हाँ मुकुल, अगर आपका कोड यूज समझा नहीं मैं क्या कहना चाहते हैं। नहीं बेटा, दिसंबर आठ से अब तैयारी फुल करी जाएगी, फुल तैयारी। बस ग्यारह तारीख से स्टार्ट हो जाएगा। बिल्कुल, अगर आप ये कोड यूज करते हैं आप मुझसे पर्सनली कनेक्ट कर सकते हैं, मैं आपके सभी डाउट्स को सॉल्व कर दूंगा, don't worry, all the doubts will be resolved.
और यहाँ पे अगर कुछ बच्चे ऐसे बैठे हैं जिन्होंने मेरा कोड यूज किया है तो वो बता सकते हैं कि जो मेरा कोड यूज करता है उसे मैं पर्सनली किस तरीके से डील करता हूं लोगों के साथ में, वो भी बता सकता है। कोई बच्चा है यहाँ पे जिसने Y seven three eight code use किया है? चलिए भैया, चलिए, come on fast, quickly, quick quick quick. So ministry of social justice and empowerment, कौन सा? Ministry of Social Justice and Empowerment, Ministry of Social Justice and Empowerment, A is your correct answer, ठीक है। ओके, सो श्रेष्ठा क्या है? Scheme for residential education for the education in the high school in targeted area. ये टारगेटेड एरिया कौन से हैं? जहां पे एजुकेशन की फैसिलिटीज कम है, ठीक है। सो ये इंट्रोड्यूस किसके थ्रू किया गया है? Ministry of Social Justice and Empowerment. क्यों किया गया है? Quality education and opportunity provide की जाए किसको बेटा? एससी शेड्यूल कास्ट स्टूडेंट्स को, and admission of 9th and 11th SC students in the CBSE school. ये बेसिक रीजन था इसका। सर मैंने यूज किया है, सर जी आपका कोड। हाँ, रुचि ने मेरा यूज किया है। रुचि, क्या आप मुझसे पर्सनली बात कर पाती हैं? अगर आपको कभी दिक्कत होती है आप क्या मुझसे बात कर पाती हैं? जी हाँ, आप मुझसे बात कर पाती हैं तो जल्दी से लिख दीजिए कि हाँ सर या ना सर, जो भी आपका जवाब है वो एक बच्चा ऊपर है उसको पता चल जाएगा। चलिए बेटा, व्हेन वाज अटल बीमित व्यक्ति कल्याण योजना इंट्रोड्यूस? देखिए जो हमारे अनएम्प्लॉयड लोग हैं उनके लिए इसको लेकर आया गया था। अब मैं इसके बारे में आंसर जब आप दे देंगे उसके बाद मैं आपको बताऊंगा। चलिए, अगर आपका Current Affairs वीक है, Current Affairs को ही तो स्ट्रांग करने का काम है मेरा, और क्या काम है बच्चे? कम ऑन, चलिए कम ऑन, जल्दी जल्दी भैया आगे बढ़िए, फटाफट से आंसर। मनन महावर, आपने मेरा कोड यूज किया है और आप मुझसे कनेक्ट नहीं हो पा रहे हैं, तो बेटा जैसे ही क्लास खत्म हो लीगल वीरेन पे जाके मुझे जरूर एक बार टेक्स्ट कीजिएगा। कम ऑन, चलिए चलिए क्विकली, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, 2018, ठीक है। और 2004 अभी रिसेंटली जो है इसको 2024 तक एक्सटेंड कर दिया गया है। ये क्यों है? ये जितने भी अनएम्प्लॉयमेंट लोग हैं उन लोगों को फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए है, ठीक है बेटा। ओके चलिए next question, which ministry launch Naya Savera scheme? Naya Savera scheme कौन से मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है? कम ऑन, आप मुझसे लीगल वीरेन पे जुड़ सकते हैं, इंस्टा टेलीग्राम दोनों पे। चलिए कम ऑन क्विकली फास्ट, थोड़ा स्पीड करो यार।
चलिए चलिए, और इसका हिंट भी दे देता हूं, और हिंट है स्मृति ईरानी जी से कुछ रिलेटेड है, स्मृति ईरानी जी से रिलेटेड है। कम यार सभी लोग आंसर नहीं दे रहे हैं, शायद 68 बच्चा है। देखो मैं एक चीज आपको बताता हूं, जब आप आंसर देते हैं बच्चे तो क्या फर्क पड़ता है, उससे आपका हैंड आई कोऑर्डिनेशन बढ़ता है और आपको याद रहता है ज्यादा अच्छे से है, ठीक है, आपको और ज्यादा अच्छे से याद रहता है। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि देखिए मेरा गला बंद है, मैं फिर भी आपके सामने खड़ा हूं, मैं आपको जवाब आपसे मांगने के लिए खड़ा हूं, और अगर आप फिर भी नहीं जवाब दे रहे हैं तो मुझे थोड़ा सा ऐसा लगता है कि शायद ढकोसला धोखा हुआ है मेरे साथ, राइट। सेशन को लाइक कीजिए और आंसर्स के जवाब देना शुरू कीजिए हर बच्चा। मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स, बहुत अच्छा जवाब दिया सभी ने। So the correct answer is ministry of basically minority. अब बात करते हैं to assist students belonging to the six notified minority communities. कौन कौन सी कम्युनिटीज हैं वो? Sikh, Jain, Muslim, Christian, Buddhist and Parsi. ये वो छह माइनॉरिटीज हैं जिनको ये बिल्कुल उन्हीं के असिस्टेंस के लिए रखी गई है, ताकि उनको क्या दिया जाए, उनको नया सवेरा और क्या कह सकते हो आप, free coaching and allied scheme है। मतलब आप जिस तरीके से कोचिंग लेते हैं उसी तरीके से चेंज लग रही है। मेरी आवाज चेंज नहीं लग रही है बेटा, मुझे जुकाम है, मुझे खांसी है, मेरा थ्रोट जो है वो चोक हो रखा है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा। Which, <coughs> which state has topped with maximum Jan Dhan beneficiaries? Jan Dhan account जो है इसके बारे में कई बार प्रधानमंत्री जी ने इसके बारे में बात की है। चलिए कम ऑन एवरीबॉडी क्विकली, फटाफट से आंसर दीजिए। Which state has topped with maximum Jan Dhan beneficiaries? बहुत ये ये सब वो सवाल है जो हमने पढ़े हैं, हम सब ने पढ़े हैं। और आंसर देखिए, अब स्टेट बड़ा होने से क्या है कि वहां पे जनधन सबसे ज्यादा हो ऐसा जरूरी नहीं है। <laughs> अरे बेटा मेरी हेल्थ जो है, सेहत जो है वो तो ठीक हो जाएगी, लेकिन 10 तारीख AILET का एग्जाम थोड़ी वापस होगा मेरी जान, मेरे प्यारे बच्चों, है ना। अभी रिसेंटली कौन सा स्टेट है जहां पे कास्ट सेंसस या सर्वे हुआ था, बताइए जल्दी से, कौन सा स्टेट है जहां भी कास्ट सर्वे हुआ था? बिहार में हुआ था, है ना। और बिहार में पता चला है कि 35% से ज्यादा लोग कौन है, बिलो पॉवर्टी लाइन, गरीब, गरीबी रेखा के नीचे, 6000 से कम की उनकी आमदनी है, है ना। चलिए, सो फिस्कल ईयर 2022-23 के अंदर अगर हम देखें तो सबसे ज्यादा बिहार के अंदर है, दूसरा नंबर यूपी है, तीसरा नंबर तमिलनाडु है। चलिए बेटा करेक्ट आंसर के लिए आगे बढ़ते हैं। Which scheme won the national award for e governance 2023? चलिए कौन सी स्कीम है जिसने नेशनल अवार्ड जीता है ई गवर्नेंस 2023 का? चलिए क्विकली, चलिए भैया क्विकली, चलिए तो जो गांव है, जो देहात है, रूरल एरियाज है, उसके अंदर टेक्नोलॉजी से कैसे और आगे बढ़ाया जा सकता है, ठीक है, उसके लिए जो है ये बेसिकली ये स्कीम थी और इस स्कीम को जो है ई गवर्नेंस 2023 का जो है वो यहां पे अवार्ड मिला है। स्वमित्वा स्कीम, स्वमित्वा स्कीम क्या है? Svamitva scheme survey of villages आबादी and mapping with improvise technology in village areas, ये स्कीम है। ये कहां का इनिशिएटिव है बेटा? मिनिस्ट्री ऑफ पंचायत राज। किसका है? मिनिस्ट्री ऑफ पंचायत राज। क्यों किया गया है? To provide property ownership rights to the individual residing in the village areas. Digitalize किया जा सके। क्या किया जा सके? डिजिटलाइज किया जा सके। ठीक है बेटा, चलिए, so the correct answer is your A. क्या होगा करेक्ट आंसर? ए। अगला सवाल, which ministry has launched which ministry has launched PM Usha scheme? कौन से मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है पीएम उषा? चलिए, और कल मेगा मैराथन है, कल मेगा मैराथन है सभी AILET वालों के लिए, सभी सब्जेक्ट्स को पढ़ाया जाएगा। वहां लॉजिकल होगा, वहां पे आपका मैथ होगा, वहां पे आपका करंट अफेयर होगा, स्टैटिक gk होगा। तो कल जुड़ना मत भूलिएगा, लंबी मैराथन है। कमॉन कमॉन, बहुत बढ़िया दहिया जी, शाबाश, क्विकली भाई, बहुत बढ़िया। धर्मेंद्र प्रधान जी हैं जो कि एजुकेशन मिनिस्ट्री के संभाल रहे हैं। सो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन जो है वो करेक्ट आंसर है, उसने लॉन्च किया है। ठीक है, क्या किया है और ये क्यों है? To provide the you know financial support to states for improving their higher education system. जो हायर एजुकेशन सिस्टम है उसको इंप्रूव करने के लिए जो है कौन सी आई है? प्रधानमंत्री उच्चतर, उच्चतर का मतलब हायर एजुकेशन, उच्चतर अभियान, ठीक है, पीएम उषा इसका नाम रखा गया। चलिए बेटा आगे बढ़ते हैं। Which platform became world's longest railway platform? चलिए ये तो बहुत आसान सवाल हो गया। बीच बीच में कुछ ऐसे सवाल भी होंगे जो तुमने डेली बेसिस पे देखे होंगे, है ना, वो भी आएंगे बीच बीच में, उन्हें भी सॉल्व करते हुए चलेंगे, है ना। चलिए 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 जल्दी से, कौन सा है? बहुत बढ़िया आकांक्षा, बहुत बढ़िया, शाबाश बेटे, शाबाश मेरे बच्चे, शाबाश, बहुत बढ़िया। सर मेरा सेंटर एनएलयू दिल्ली है, द्वारका। कुलदीप दहिया जी, कल आपका आखिरी डे है प्रिपरेशंस का, और परसों एनएलयू दिल्ली के अंदर जिस जिसका सेंटर है उन सबसे रूबरू होने मिलने के लिए मैं आ रहा हूं। ठीक है, बहुत एक्साइटेड हूं तुम लोगों से मिलने के लिए, और मैं एक अकेला इंसान एक जगह जा पाऊंगा तो मैं एनएलयू दिल्ली जरूर आ रहा हूं, और एनएलयू दिल्ली में जो जो लोग होंगे उन सबसे मिलने वाला हूं। हुबली, हुबली कहां है? कर्नाटका के अंदर। ठीक है, 1507 मीटर लंबा है। कितना है? 1507 मीटर लंबा प्लेटफॉर्म है, जो कि हुबली प्लेटफॉर्म है, जो कि कहां है? वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट रेलवे प्लेटफॉर्म जो है वो है। ठीक है बेटा, ओके।
तो याद रख लीजिएगा कि लगभग डेढ़ किलोमीटर लंबा प्लेटफॉर्म है Hubli platform, that is situated in Karnataka. चलिए बेटा कम ऑन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। At which of the following place International Yoga Festival 2023 was organised? चलिए क्विकली, मेरी तरफ से दोनों हाथ खोल खोल के तुम लोगों को जो है आशीर्वाद है बच्चा, मेरी तरफ से दोनों हाथ खोल के भगवान आप लोगों की पूरी मदद करे, आपको जोश में भरा रखे, आपको कॉन्फिडेंस से भरा रखे, आपको बिल्कुल डर ना लगे एग्जाम के अंदर और आप बहुत बेहतरीन परफॉर्म करें। चलिए, at which of the following place international yoga took place? चलिए चलिए, बहुत बढ़िया। देखिए ऋषिकेश जो है बेसिकली वो लैंड ऑफ योगा है, है ना। जितने ऋषि मुनि आपने देखा होगा फिल्मों में या फिर you know post में, तो ऋषिकेश के अंदर बहुत सारे आश्रम हैं जहां योगा जो है कराया जाता है। सो बेसिकली ये बर्थ प्लेस कहलाता है योगा का। कौन सा जगह? ऋषिकेश। तो कहां पर परफॉर्म किया गया? Rishikesh. Correct answer is your Rishikesh. ठीक है बच्चा, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which of the following day is celebrated as World Wildlife Day? चलिए, मैंने पूरा एक डे बेसिस का पूरा एक क्लास आपका लिया था, याद रहना चाहिए, भूलना नहीं है। सर आप एनएलयू दिल्ली सबसे मिलने जा रहे हैं, होपफुली मैं एनएलयू दिल्ली में एडमिशन लेके आपसे मिलने आऊंगी। क्या बात है जिया यार, बहुत बढ़िया यार, दिल खुश कर दिया बच्चे। सर एमएचसीटी एलएलबी 3 ईयर के लिए हेल्प कर दो। सागर जी, आप इस क्लास के बाद लीगल वीरेन पे मुझे ढूंढ के मुझसे बात कर सकते हैं। I will help you बच्चे, don't worry, I will help you. चलिए come on, quick quick answers की जड़ी लग जानी चाहिए। बहुत बढ़िया। थर्ड मार्च जो है, थर्ड मार्च को हम सेलिब्रेट करते हैं वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे। कब करते हैं world wild life day? Third March को। कब से कर रहे हैं? 1973 was the day of the adoption of convention of international trade in endangered species of wild fauna and flora, CITES जो है बेसिकली इसको जो है बेसिकली अडॉप्ट किया गया था 3 मार्च 1973 को किया गया था। सो, 2014 से इसको सेलिब्रेट करना स्टार्ट किया गया। दोनों ही सवाल बन सकते हैं कि ये कब अडॉप्ट हुआ था, तो अडॉप्ट हुआ था बेटा that was 3 मार्च 1973, और कब से पहली बार इसको हमने जो है रिकॉग्नाइज किया as a world wild life day 2014 से। अब की बार की जो थीम थी वो थी partnership for wild life conservation. चलिए बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं, come on. Strategic Arms Reduction Treaty Start 1 was signed between US and Russia in। चलिए, जो रशिया और यूएस के बीच के अंदर स्टार्ट 1 बेसिकली एक तरीके से आप ये कह सकते हैं कि, अ, व्लादिमीर पुतिन साहब जो है वो उस समय पे जो है बेसिकली, अ, प्रेसिडेंट थे, ठीक है। तो अब आंसर तो बताऊंगा नहीं, पहले आप लोगों से सुन लेता हूं। चलिए कम ऑन कम ऑन, चलिए, आ, नहीं बेटे, वो वो उसमें इंपॉर्टेंट इतने नहीं होंगे, क्यों? क्योंकि क्लैट का और AILET का पैटर्न थोड़ा अलग होता है। बहुत बढ़िया, 1991 के अंदर जो है इसको बेसिकली जो स्टार्ट था उसको यहां पे इंट्रोड्यूस किया गया था, और अब न्यू स्टार्ट ट्रीटी जो है वो 2010 में, that is US president Barack Obama ji, ठीक है, और रशियन प्रेसिडेंट दिमित्री मेडवेडेव, ठीक है, इन्होंने जो है फोर्स में लेकर आए थे 2011 के अंदर, ठीक है बेटा। So the correct answer is your 1991। चलिए बेटा आगे बढ़ते हैं। World NGO day celebrated every year on, कब सेलिब्रेट किया जाता है वर्ल्ड एनजीओ डे? चलिए क्विकली, जोर लगा के आयशा, कमाल, शाबाश भाई। चलिए चलिए चलिए, कम ऑन, चलिए जल्दी भाई, जल्दी यार, आंसर फटाफट आना चाहिए भाई। वर्ल्ड एनजीओ डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? चलिए चलिए, ये बेसिकली क्यों होते हैं, ये डेज क्यों सेलिब्रेट किए जाते हैं, मैंने आपको कई बार बताया है, to recognise all the people around जो कि इसके अंदर हेल्प कर रहे हैं, right. So the correct answer, बहुत बढ़िया, 27 फरवरी is your correct answer, 27 February is your correct answer, ठीक है। चलिए, सो लॉ का महापैक, कुछ बच्चे मुझसे बार बार पूछ रहे थे कि सर क्या एडवांटेज, क्या फर्क है। तो आप क्लैट की तैयारी कर रहे हो, आप AILET की कर रहे हो, स्लैट सिम्बायोसिस के लिए one of the best college for your law, ठीक है, या आप एमएच सेट जो कि आपको महाराष्ट्र की सभी टॉप यूनिवर्सिटी के अंदर एडमिशन दिलाता है। इन चारों की अगर आप तैयारी कर रहे हो, एएमआई और जेएमयू की तैयारी कर रहे हो for your 5 year law course, ठीक है, तो आप लोग एक लॉ का महापैक परचेस कीजिए। इन सभी के जो ऑनगोइंग बैच है वो और जो आने वाले बैच हैं वो, साथ के साथ आपको इनकी सब्जेक्टिव बुक्स जो कि हम लोग देते हैं अड्डा की तरफ से, वो बुक्स आपको सर्व की जाएंगी। और क्लैट के बच्चों के लिए अब की बार हार्ड कॉपी मॉक भी दिए जाएंगे लॉ का महापैक के अंदर। तो आप इसको परचेज कर सकते हैं with the code Y seven three eight. Y seven three eight is equals to Vijendra sir, और आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं। बट बिल्कुल भी गुमराह मत होइएगा, कोड कितना भी कोई प्रेशराइज कर दे, वाई सेवन थ्री एट लगा के आगे बढ़ना है, ठीक है बच्चा। चलिए ठीक है, so the correct answer already बता चुका हूं, 27 फरवरी इज योर करेक्ट आंसर। चलिए next question, the first meeting of D sorry W twenty. देखिए हमने बात की थी बिजनेस 20, वुमेन 20, सभी मीटिंग्स हुई थी जी ट्वेंटी के अंदर। तो under India G twenty presidency the first meeting कहां हुई थी, वाज हेल्ड इन, कहां पर यह हेल्ड हुई थी?
बेटा Symbiosis is a private college, Symbiosis जो है वो प्राइवेट वेंचर है। चलिए भैया, ये छत्रपति संभाजी नगर में हुई थी। अब छत्रपति संभाजी नगर से भी एक चीज याद रखिएगा, औरंगाबाद जो है, औरंगाबाद, देखिए नाम, दो नाम जो है महाराष्ट्र में बदले गए थे। जल्दी से बताइए कि ये छत्रपति संभाजी नगर पहले क्या कहलाता था, ये भी कमेंट बॉक्स में दे दीजिएगा। देखो मैं एक क्वेश्चन के साथ तीन क्वेश्चन इसीलिए प्रॉमिस करता हूं, है ना। ये भी मुझे बता दीजिएगा कि छत्रपति संभाजी नगर जो है पहले क्या कहलाता था। महाराष्ट्र का अगर कोई बच्चा है तो वो तो सबसे पहले दे देगा। छत्रपति संभाजी नगर पहले क्या कहलाता था। चलिए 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 भैया, come on come on quickly यार, छत्रपति संभाजी नगर पहले क्या कहलाता था? देखा, बहुत बढ़िया, क्या बात, क्या बात है, फटाफट से चेक किया आप लोगों ने, याद है? हाँ, तो मैंने आपको पहले ही बताया था कि छत्रपति संभाजी नगर जो है पहले कहलाता था औरंगाबाद, जिसका नाम बदल दिया गया है। और नाम बदल दिया गया है तो एक और याद रख लो, वो क्या याद रखना है, चर्च गेट रेलवे स्टेशन जो मुंबई के अंदर है, महाराष्ट्र मुंबई के अंदर चर्च गेट, अ, रेलवे स्टेशन जो है उसका नाम किसके नाम पे रखा जा रहा है? सी डी देशमुख साहब के, जो कि इंडिया के, जो कि हम कह सकते हैं इंडिपेंडेंस के बाद में, इंडिपेंडेंस के बाद के पहले पहले गवर्नर ऑफ आरबीआई जो थे सी डी देशमुख साहब, उसके नाम पे नाम बदल दिया जाएगा किसका? That is Churchgate railway station का। ठीक है बेटा, चलिए याद रहेगा, सभी को याद रहेगा, ठीक है। चलिए, सो अराउंड 150 वुमेन डिग्नेटरीज जो है वो इसके अंदर अवेलेबल थे। चलिए <coughs> next question, who among the following has recently been appointed as the vice chief of army staff? Yes, Deshmukh साहब कौन थे? First governor of independent India. ठीक है, come on, who among the following has recently been appointed as vice chief of the army staff? चलिए चलिए क्विकली यार, आई लव मुंबई, ये क्या बात है। मुंबई जो है वो है किसकी? दिल्ली दिल वालों की, मुंबई पैसे वालों की। हाँ चलिए कम ऑन, सही करेक्ट आंसर जो बी एम वी सुचिंद्र कुमार जो है वो अपॉइंट हुए हैं क्या, नए vice chief of the Indian army. ठीक है, और जनरल मनोज पांडे जी जो है वो current chief of army staff है। कौन है? Current army chief staff of current army, uh, chief of army staff कौन है? दैट इज मनोज पांडे जी। दोनों ही सवाल पूछे जा सकते हैं, दोनों तरीके से पूछे जा सकते हैं, दोनों करेंगे अपन। ठीक है बेटा, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की तरफ। Who among the following won the best FIFA footballer of the year for year 2022? FIFA World Cup हुआ था, FIFA World Cup हुआ था, FIFA World Cup किसने जीता था? चलिए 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 क्विकली भाई। सर एलेट का ड्रेस कोड के लिए भी कोई गाइडलाइंस है क्या? बिल्कुल लास्ट में बताएंगे आपको, ये जो सेशन एंड कर रहा हूं उस टाइम पे आपको इसका जवाब दूंगा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शाबाश भाई। Lionel Messi is your correct answer. Lionel Messi को जो है रिकॉग्नाइज किया गया था, he has been named as the men's footballer of the year at the FIFA football world cup, जो अवार्ड्स हुए थे जो कि पेरिस में हैपन हुए थे। कहां हुए थे? पेरिस में हुए थे। लियोनेल मेसी अर्जेंटीना से बिलोंग करते हैं। कहां से बिलोंग करते हैं? अर्जेंटीना से। ठीक है बच्चा, ठीक है। और मेसी इससे पहले कौन सा अवार्ड जीते हैं? Messi won the best FIFA men's player award on just one other occasion. इससे पहले एक बार जीते हुए हैं, ठीक है, ओके। और एक वो जो लेग वाला होता है वो मबाप्पे को मिला था, है ना। सो, अभी who led Argentina to their first World Cup triumph since 1986, 1986 के बाद में पहली बार। Beat off competition from Real Madrid's Karim Benzema and Paris Saint Germain teammate Kylian Mbappe. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा। फोर्टीन्थ राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव was organised in which state? चलिए, फोर्टीन्थ राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव was organised in which state? चलिए क्विकली भाई फटाफट से बता दीजिए। चलिए, यस यस सुकुना, बहुत बढ़िया। मैं भूल रहा था, मैं भूल रहा था golden boots, yes golden boots जो है वो दिया गया था मबाप्पे को। मबाप्पे, मबाप्पे कोई बोलता है, कोई मबाप्पे बोलता है, पता नहीं क्या नाम क्या है इसका, लेकिन ही इज अमेजिंग प्लेयर यार, बहुत बढ़िया, शाबाश यार, वेरी गुड चौरसिया, बहुत बढ़िया जेरी, वेरी गुड सुकाना, सुकुना, बहुत बढ़िया। दोनों बच, तीनों बच्चों ने बहुत अच्छा और क्विकली मुझे आंसर दे पाए हो आप लोग, बहुत बढ़िया है। देखो बीइंग टीचर मैं भी कई बार भूल जाता हूं यार, क्योंकि बहुत सारी चीजें लगातार पढ़ रहे होते हैं, देख रहे होते हैं, तो कई बार कुछ चीजें भूल भी जाते हैं। लेकिन मैं कोशिश ये करता हूं कि जितना मैं आपको पढ़ा दूं कि भैया उससे रिलेटेड कुछ रह ना जाए। राजस्थान बीकानेर के अंदर बेटा ये हुआ था। सो बेसिकली फोर्टीन्थ एडिशन ऑफ राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव जो है वो कहां ऑर्गेनाइज किया गया था? बीकानेर, राजस्थान। अर्जुन राम मेघवाल जी वहीं से आते हैं। हमारे जो हाल फिलहाल के अंदर बेसिकली लॉ मिनिस्टर हैं अर्जुन राम मेघवाल जी, वो राजस्थान से ही बिलोंग करते हैं। ठीक है बेटा, चलिए आगे बढ़ते हैं। Soyuz M S two three spacecraft belongs to which of the following country? Soyuz M S twenty three spacecraft कौन से कंट्री से बिलोंग करता है? इंडिया, रशिया, यूएस या जापान? चलिए क्विक, एकदम स्पीड के अंदर आंसर दो भैया। और आपको बता दूं अमेरिका का इसके अंदर एक बहुत बड़ा कोलैबोरेशन है। चलिए quickly, India, Russia, US. Thank you sir, hopefully आपके कारण एलेट क्रैक कर पाऊंगा मैं। मेरी पूरी कोशिश रहेगी बेटा एलेट क्रैक करवाने की तुम्हें। एनएलयू दिल्ली जाके ही मानेंगे भाई अब तो। बहुत बढ़िया, वेरी गुड यार, रितांशु पूछ रहे हैं राजस्थान का सीएम कौन बना? अरे भैया अभी तक नहीं बना, सारे टैलेंटेड लोग राजस्थान से ही तो हैं। हाँ, पता नहीं, बाकी मिस इंडिया मिस यूनिवर्स तो सब वहीं से बन रहे होते हैं आजकल, है ना। स्मार्ट बहुत होते हैं राजस्थान वाले, सुंदर होते हैं क्या, स्मार्ट होते हैं क्या, ऐसा आप लोगों को लगता है? Do you think कि राजस्थान लोग <laughs> स्मार्ट होते हैं? चलिए बहुत बढ़िया। रशिया, रशिया और यूएस का कोलैबोरेशन है बेटा, ठीक है। सो, अगर हम बात करें तो ये इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन आईएसएस जो है ये एक एस्ट्रोनॉट्स को भेजा जाएगा। So two Russian and American astronaut will board the empty Soyuz spacecraft to return to earth, ठीक है बच्चे। चलिए correct answer is your Russia. Next, exercise desert flag 6 was recently conducted in which of the following country? Desert exercise desert flag 8। चलिए कम ऑन जल्दी से भैया क्विकली। अब डेजर्ट से क्या याद आएगा? <laughs> मीत, ये बड़ा जोक, बड़ा फनी आदमी है मीत सिंह, है ना। चलिए यार गाइस कम ऑन, रेते से याद करो, सबसे ज्यादा कहां देखने को मिलता है? सब जगह। मोह भी राजस्थान से है, क्या बात है। चलिए चलिए क्विकली, बहुत बढ़िया। इंडियन एयरफोर्स और यूएई की एयरफोर्स ने मिलकर जो है ये एक्सरसाइज की थी डेजर्ट फ्लैग 8, ठीक है। और डेजर्ट यूएई जो है भरा पड़ा है, कौन भरा पड़ा है? यूएई। चलिए बेटा आगे बढ़ते हैं। तो Toshakhana case is related to which country? अभी रिसेंटली बहुत लाइमलाइट में रहा था ये केस, है ना। तो लॉ के बच्चे हो तो केसेस के बारे में तो जानकारी रखते ही होगे, तो बताइए तोशाखाना केस जो है कौन से कंट्री से रिलेटेड है? यहां पे आपने देखा था बहुत लाइमलाइट आई थी, बहुत लाइमलाइट आई थी, <laughs> है ना। क्विक, चलिए चलिए, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, मालदीव्स या बांग्लादेश। चलिए तोशाखाना, तोशाखाना केस कौन सी कंट्री से रिलेटेड है? बहुत बढ़िया यार, टी शाबाश यार, यस दिया, बहुत बढ़िया। इमरान खान, इमरान खान आपने देखा होगा पूरी आर्मी उनको लेने आई थी, है ना। So the correct answer is your Pakistan, ठीक है। अभी रिसेंटली जो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर थे इमरान खान जो है उनके, उनसे रिलेटेड था, जहां पे जो है नॉन बेलेबल अरेस्ट वारंट जो है इनके अगेंस्ट जो है वो इशू हुआ था। नॉन बेलेबल वारंट का मतलब क्या होता है? जहां पे बेल जो है आपका राइट नहीं है, आप कोर्ट से बेल मांग सकते हैं, कोर्ट का डिस्क्रिशनरी पावर है आपको बेल दे या बेल नहीं दे। नॉन बेलेबल ऑफेंस ये होते हैं। बहुत सारे बच्चों का कंफ्यूजन है कि नॉन बेलेबल का मतलब बेल कभी मिलती ही नहीं है। नहीं बच्चे, ऐसा नहीं होता है। Non bailable is not your right, bail is not your right, but it is the discretionary power of court, ठीक है बच्चा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Recently fifth new layer, the innermost inner core of the earth was confirmed by researcher, it is made up of. चलिए चलिए, अभी जो inner most inner core of earth है वो बेसिकली कंफर्म की गई है रिसर्चर्स के द्वारा कि वो किससे बनी हुई है। यार हैप्पी यार बिल्कुल अभी तो ठीक नहीं है यार, बोला ही नहीं जा रहा, गोली खा खा के पढ़ा रहा हूं मैं।
ये तो छोटी छोटी सी गोलियां हैं, ये चूसते जाओ और तुमको पढ़ाते जाओ। चलिए क्विकली, आयरन निकल है, निकल और क्रोमियम है, आयरन और क्रोमियम है, या निकल और लेड है? चलिए बहुत बढ़िया। सो तो फिफ्थ लेयर जो है, फिफ्थ लेयर जो है वो किसकी बनी हुई है? आयरन और निकल की बनी हुई है। किसकी बनी है बच्चा? आयरन और निकल की बनी हुई है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Next question, North Ireland protocol was signed in. North Ireland protocol जो है ये कब साइन किया गया था? देखिए एलेट के अंदर ऐसे सवाल आपसे बार बार पूछे जाते हैं। मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि प्लीज ध्यान से देखिएगा। अभी रिसेंटली आप लोगों ने देखा था, जब मैंने आपको बताया था कि भैया अभी रिसेंटली एआई का जो है, बेसिकली एआई जो है, एआई की जो इंटरनेशनल समिट कहां हुई थी? एआई की इंटरनेशनल समिट हुई थी यूके में। कहां हुई थी? यूके में हुई थी इंटरनेशनल समिट। और उस समय मैंने इसके बारे में बताया था नॉर्थ आयरलैंड प्रोटोकॉल के बारे में, राइट। नॉर्थ आयरलैंड प्रोटोकॉल जो है बेसिकली यूरोपियन यूनियन और England, that is United Kingdom, ठीक है, इसके बीच में जो है वो है, ठीक है, 2019, बहुत बढ़िया, करेक्ट आंसर इज 2019। सो ये बेसिकली 17 अक्टूबर 2019 को as a part of withdrawal agreement between United Kingdom and European Union है बेटा, ठीक है बच्चा। चलिए, yes yes, so international AI summit जो है अब की बार हुआ है कहां पे? That has happened in UK. Please ध्यान रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट। चलिए, zero discrimination day is observed every year on. Zero discrimination मतलब किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं होना चाहिए, भेदभाव नहीं होना चाहिए। नए लोग जो मेरे सेशन में मेरे साथ जुड़ रहे हैं, कृपया करके सेशन को लाइक करते हुए आगे बढ़िएगा। ये सारा का सारा मेहनत, ये सारा का सारा जोर सिर्फ आप लोगों के लिए लगाता हूं और आपसे एक्सपेक्ट करता हूं एक छोटा सा लाइक। चलिए क्विकली गाइस, कम ऑन, कब ऑब्जर्व किया जाता है? चलिए चलिए देखिए फर्स्ट मार्च को जो है, अब आप कह रहे थे सर कितने दिन का करंट अफेयर? एक साल का, मार्च का है, है ना, मार्च के अंदर हैपन हुआ, ठीक है बेटा। So the first March is your correct answer, ठीक है। So zero discrimination is annual observation day that keeps place on March first. कब किया जाता है? मार्च फर्स्ट को। अब की बार का थीम क्या है वो भी याद रख लेना, सेव लाइफ्स डीक्रिमिनलाइज, ठीक है, सेव लाइफ्स डीक्रिमिनलाइज जो है अब की बार का थीम था, ठीक है बेटा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Khondalit stones are being used for the beautification of, बताइए ये जो खोन दलित स्टोन्स जो हैं ये किसके ब्यूटिफिकेशन के लिए यूज किए जाते हैं?
Jameen's gems are hidden behind Lisa's banks. क्या बात है। आप please message me on Legal Viren on my Telegram and Instagram, wherever you want, ठीक है। वहां पे आप legal Viren, no gaps, L E G A L V I R E N, वहां पे आप अपना स्कोर कार्ड और अपना बेसिकली, अ, स्कोर कार्ड मतलब आपके नंबर्स, आपकी कैटेगरी और आपका एडमिट कार्ड की फोटो मुझे भेज दीजिएगा बेटा। मैं लिस्ट डाउन कर रहा हूं ताकि 10 तारीख को आप सभी को जो है मैं मैसेज कर सकूं, आप लोगों को कनेक्ट कर सकूं कि कैसे आपको आगे की प्रोसेस फॉलो करनी है और कौन-कौन सी आपको यूनिवर्सिटीज मिल सकती हैं, ठीक है। So please for that reason you have to do that, ठीक है भाई। चलिए, श्री जगन्नाथ टेम्पल, अभी रिसेंटली जो आर्कियोलॉजी हमारा जो सर्वे है, एएसआई जो है, उन्होंने इस्तेमाल किया है कि लगभग 1300 साल पुराना, 1300 साल पुराना स्तूपा जो कि, uh, you know in the middle of mining site in the Odisha's Jeypore district, ठीक है। तो जयपुर सिर्फ, uh, मेरे यहाँ पे ही नहीं है, राजस्थान में जयपुर कहाँ है, ऑलरेडी एक जगह और है, ठीक है। सर क्लैट में जलियांवाला बाग का क्वेश्चन एकदम शॉकिंग था, नाइन्थ में पढ़ा था मैंने तो। देखो कुछ कुछ चीजें शॉक कर देती हैं एग्जाम में, क्योंकि सब अच्छे आराम से पढ़ के चले जाओ तो मजा ही कहाँ है, ठीक है। ओके चलिए, so this is all about today's class, ठीक है। और अगर आप में से कोई चाहता है कि इस तरीके से पूरे साल आप मेरे साथ जुड़ सको, पूरे साल मेरे साथ पढ़ सको, तो प्लीज लॉ का महापैक या फिर फाउंडेशन कोर्स ऑफ क्लैट जो कि 2025 के एस्पिरेंट्स के लिए है, एंड सीयूटी के लिए निश्चय बैच, उसे आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। And this are, these are the benefits law के महापैक में आपको ये मिलने वाले हैं, ठीक है। और साथ के साथ में आपको एक आखिरी चीज और बता देता हूं भाई, जितने भी बच्चे हैं, बहुत सारे बच्चे हैं जिनको बहुत ट्रबल होता है इन सबको एक्सेस करने में, उन बच्चों के लिए लाइव बता देता हूं बेटा, जो जो लोग जानना चाहते हैं और किसी को सवाल है तो वो भी रुक सकता है, ठीक है। सो अगर आप देखेंगे यहाँ पे कि आप जब जाएंगे Adda247 पे, कहाँ जाएंगे बेटा, Adda247 पे, तो आपको ऑल कोर्सेज पे टैप करना है। कहाँ करना है, ऑल कोर्सेज। यहाँ पे आपको अंडर ग्रेड एग्जाम्स दिखाई देगा और यहाँ पे आपको लॉ एंट्रेंस दिखाई देगा। देखिए ये रहा आपका क्लैट, ठीक है। क्लैट के अंदर ये रहा आपका लॉ का महापैक। क्या है, लॉ का महापैक। ये बेसिकली 74,000 का है, लेकिन आप मेरे स्टूडेंट हो तो आप क्या यूज करोगे, वाई सेवन थ्री एट, सिंपल सी बात है, आपको 14,800 में मिल जाएगा। मैंने जैसे आपको कहा था अभी मैक्सिमम डिस्काउंट का फायदा उठा सकते हो, इसके बाद ये मौका नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आप सिर्फ एक ही एग्जाम को केटर करना चाहते हैं, आप कहते हैं कि नहीं सर मुझे तो सिर्फ और सिर्फ क्लैट का ही एग्जाम देना है और कोई एग्जाम नहीं देना चाहता, तो CLAT 2025 का ये रहा फाउंडेशन कोर्स, जिसको अगर आप देखना चाहें तो 48,000 का है, लेकिन वाई सेवन थ्री एट कोड आप जब लगाएंगे तो वो किसका कोड है, विजेंद्र सर का कोड है। किसका कोड है, विजेंद्र सर का कोड है। 9600 में आप उसे परचेज कर सकते हैं, ठीक है बच्चे।
सर एक बार एलेट का रूल्स बता दीजिए ना, फोन, क्लोथिंग एटसेट्रा। सभी बच्चों की इंफॉर्मेशन के लिए बता दूं कि एलेट की जैसे आपने क्लैट के गाइडलाइंस देखे थे वही सेम आपके एलेट के गाइडलाइंस है। आप ट्रांसपेरेंट बॉटल लेके जा सकते हैं, आप अपना पेन लेके जा सकते हैं, बॉल पेन लेके जा सकते हैं। और बहुत इंपॉर्टेंट बात है बेटा, आप स्मार्ट वॉचेस नहीं कैरी कर सकते और ट्राई कीजिएगा कि शूज नहीं, आप अपने फ्लोटर्स या स्लीपर्स पहन के जाएं। कपड़े जो हैं वो आपके डिसेंट होने चाहिए और कंफर्टेबल होने चाहिए, ठीक है। वहां फैशन शो तो बिल्कुल भी नहीं है, वहां एग्जाम है, ठीक है, ओके। चलिए इसके साथ कल मैं मेगा मैराथन लेके आ रहा हूं, जहां पे जो बच चुका है वो भी रिवाइज करा दूंगा आप लोगों का। बाकी आप मेरी वन ईयर की मैराथन जो मैं ऑलरेडी ले चुका हूं आप उसे भी चेक कर सकते हैं, और जो उसके अलावा भी बच गया है जो कि पर्टिकुलरली फॉर एलेट है वो भी मैं आपका कल लेकर आ रहा हूं। तो कल आप लोगों से फिर मिलूंगा, तब तक के लिए आप सभी से लेता हूं मैं अलविदा। और आप मुझसे जुड़ सकते हैं हमारे इंस्टाग्राम पे, हमारे टेलीग्राम पे, उसकी ऑलरेडी आपके पास डिटेल्स हैं, ठीक है। वॉच नहीं लेके जानी है बेटा, नहीं लेके जानी है, बाद में प्रॉब्लम होगी, तो इसलिए क्यों परेशान होना है, ठीक है बच्चे। और आप अपना ध्यान रखें और अपने ध्यान के साथ साथ एक चीज और करें, टाइम पे सोया कीजिए, टाइम पे उठा कीजिए और अपने खाने का ध्यान जरूर रखिएगा। कुछ बच्चे हैं जो एग्जाम में खाना पीना भूल जाते हैं, नहीं, ऐसा बिल्कुल मत कीजिएगा, अपना ध्यान रखिएगा, एग्जाम से पहले आप बीमार ना हो जाएं, ये बहुत जरूरी है आपके लिए, ठीक है। Signing off advocate Vijendra Singh Chaudhary, जय हिंद, जय भारत, बाय बाय, टेक केयर।